आर्थो जिग्नियासुर अर्थार्थि ज्ञानी चा भरतर्शवार्थ चतुर विधा भजन ते माम सुक्रतिना चार प्रकार के लोग मेरी आराधना करते हैं ज्ञानी तो करेगा और क्या ही करेगा वो आर्थ जो है वो भी मेरा भजन करता है गीता में कहा है ना आर्थो जिग्नियासुर कुछ मिला है कुछ ज्ञान हुआ है तो फिर हाँ भगवान की आराधना करने से मन की शांती मिलती है कुछ संकट कम हो जाता है अभिलाशा जो एरायति में पूर्ण होती है ये क्या अपतत् निश्चे जिसका है भगवान की उपास ना करें बस वो पूजा पाठ वगेरे करवाएं तो सब ठीक होता ही है व्यवसाय भी सुद्रड होता है या तो परमार्थ अर्थार्थी जिसका बिलकुल निश्चे हो गया है कि भगवान के आराधना से ही मंगलता जीवन में आएगी अर्थार्थी भी मेरा भजन करते है पर कितने प्रेम से उसमें बता है सुकृति नहा ये चार प्रकार की लोग है ये चारो लोग जो है अच्छा कारिय करते है तो अभी तक जो स्वीकार नहीं कर रहा था भगवान को पर अभी कुछ हो गया मेरे लोग बस मेरा सहाय करेंग कि ऐसा सोच के बैठा था, अब देखा तो संकट कालीन परिस्तिति नहीं, मेरा मेरा कोई रहा ही नहीं, तब जाके दुखी होके भगवान की आराधना करें, तो उसकी हसी मजाथ नहीं करतें, वो भी सुकृत ही है, अच्छा कार्य कर रहा है, अभी तो उसकी बुद्धी अधरत हुई, ऐसा हमें उपदेश मिला है